हेलो स्टूडेंट्स, उम्मीद करते हैं आप अच्छे होंगे और आपकी पढ़ाई जो है काफ़ी ज़ोरों से चल रही होगी। IBPS द्वारा रीजनल रूरल बैंक्स, क्षेत्रीय ग्रामीण बैंकों का नोटिफिकेशन जारी हो गया है। ये नोटिफिकेशन कल रात को ग्यारह साढ़े ग्यारह बजे के करीब आया था, डिटेल्ड नोटिफिकेशन। इससे एक दिन पहले IBPS ने <clears throat> विंडो नोटिफिकेशन जारी किया था, शॉर्ट नोटिफिकेशन, और कल रात को IBPS ने रीजनल रूरल bank, जो ग्रामीण क्षेत्रीय bank हैं, उनमें क्लर्क और प्रोबेशनरी ऑफिसर्स के रिक्रूटमेंट के लिए एक डिटेल नोटिफिकेशन कल रात को रिलीज हो गया है। ये नोटिफिकेशन IBPS हर साल रिलीज करता है फर्स्ट ऑफ जून को, लेकिन इस साल इलेक्शंस की वजह से थोड़ा सा डिले हुआ है, लेकिन डिले इतना भी नहीं हुआ है कि आपके पास प्रिपरेशन टाइम नहीं होगा। डिले सिर्फ छः दिन का हुआ है, लेकिन एक गुड न्यूज़ ये है कि आप नंबर ऑफ वैकेंसीज देखिए, 9,900 वैकेंसीज IBPS ने इस बार अनाउंस करी है रीजनल रूरल बैंक्स में क्लर्क और पीओज के रिक्रूटमेंट के लिए। ये वैकेंसीज पिछले तीन चार साल से आप कंपेयर करेंगे तो ये जो वैकेंसीज इस साल निकाली गई है वो सबसे ज़्यादा वैकेंसीज हैं, आप ये कह सकते हैं, whether it is for PO और it is for clerk. So इस वीडियो में हम थोड़े इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन डिटेल्स के बारे में बात करेंगे। जो नोटिफिकेशन रिलीज हुआ है उसके थोड़े इंपॉर्टेंट डिटेल्स के बारे में हम लोग इसमें बात करेंगे। इंपॉर्टेंट डेट्स, वैकेंसीज क्या है, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है, Exam का pattern क्या है, अप्लाई कैसे करना है और एप्लीकेशन फीस कितनी है, ये सारे पॉइंट्स इस वीडियो में एकदम ब्रीफ में, शॉर्ट में हम लोग संक्षिप्त में डिस्कस करेंगे। चलिए ठीक है, ये है इंपॉर्टेंट डेट्स जो IBPS नोटिफिकेशन में जो इंपॉर्टेंट डेट्स रिलीज की गई हैं। इसमें हमने सारी डेट्स नहीं डाली हैं, सिर्फ हमने इंपॉर्टेंट डेट्स डाली हैं। जो बाकी जो डेट्स हैं जैसे hall ticket download, pre exam call letter training और मेंस का रिजल्ट कब आएगा, मेंस की हॉल टिकट कब डाउनलोड होगी, ये सारे आप नोटिफिकेशन में रिफ़र कर सकते हैं। इसका लिंक हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है, आप वो लिंक पे जाके आप सारी डिटेल्स आप देख सकते हैं। यहाँ पर हम सिर्फ इंपॉर्टेंट डेट्स के बारे में बात करेंगे। जो रजिस्ट्रेशन विंडो है, एप्लीकेशन अप्लाई करने के लिए जो रजिस्ट्रेशन विंडो है फीस भरने के लिए, वो स्टार्ट होती है सात जून से लेके सत्ताईस जून तक। आपके पास इतना समय है, 7 जून से लेके 27 जून इस विंडो के बीच में आप इस Exam के लिए अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर एक हम इंपॉर्टेंट बात बताना चाहेंगे कि लास्ट डे तक वेट मत करिए अप्लाई करने के लिए। कुछ सर्वर इश्यूज हो सकते हैं या आप अप्लाई नहीं कर सकते हैं और कोई इश्यूज हो सकते हैं, तो please apply for this exam well in advance. Don't waste, don't wait till the last date of twenty seventh. काफ़ी सारे बच्चे होते हैं जो बोलते हैं कि लास्ट दिन तक रुके रहते हैं, सो लास्ट डे तक वेट मत करिए, जितना जल्दी हो सकता है उतना जल्दी आप इस Exam के लिए अप्लाई कर लीजिए। ऑनलाइन एग्जामिनेशन जो प्रिलिमिनरी एग्जामिनेशन है वो कंडक्ट किया जाएगा अगस्त के महीने में। जो प्रिलिमिनरी एग्जामिनेशन है वो कंडक्ट किया जाएगा अगस्त के महीने में। इसकी एग्जैक्ट डेट्स भी हैं हमारे पास, जो IBPS ने रिलीज किया था एनुअल कैलेंडर जनवरी के महीने में, उसमें Exam डेट्स दी गई थी। जो कल नोटिफिकेशन आया है वो नोटिफिकेशन में IBPS ने Exam डेट्स नहीं दी हैं, लेकिन जो कैलेंडर रिलीज हुआ था फरवरी में, इस साल जनवरी फरवरी में, उस कैलेंडर में IBPS ने एग्जैक्ट डेट्स दी हैं। वो डेट्स हम नेक्स्ट स्लाइड में देखेंगे। तो फिलहाल यहाँ सिर्फ देखते हैं कि भाई कौन से महीने में क्या इवेंट अनाउंस किया है IBPS ने। प्रिलिमिनरी Exam ऑनलाइन होगा अगस्त के महीने में। मेन का जो Exam है फॉर, uh, पीओज वो होगा सितंबर में। जो पीओ का सिंगल Exam होता है स्केल 3 और स्पेशलिस्ट ऑफिसर एक्सेट्रा जो भी है उसका Exam होगा सितंबर में। Result declaration main exam single exam है अक्टूबर में। इंटरव्यूज होंगे नवंबर में और जनवरी को प्रोविजनल अलॉटमेंट भी हो जाएगा। जनवरी तक इस एंटायर पूरे के पूरे प्रोसेस की, अ, जो रिक्रूटमेंट प्रोसेस की प्रक्रिया है वो जनवरी तक IBPS खत्म कर देगा। Now look at these dates. ये डेट्स पे एक बार नजर डालिए। These are the exact dates which were already released in the IBPS calendar. ये डेट्स देखिए। प्रिलिमिनरी Exam जो है ऑफिस असिस्टेंट और, और ऑफिसर्स का इन डेट्स को किया जाएगा। Third, fourth August, tenth August, seventeenth August and eighteenth August. Totally 5 days हैं। ये 5 डेज में IBPS अपना ऑफिस असिस्टेंट और ऑफिसर स्केल 1 का Exam कंडक्ट करेगा। Single examination for officer scale 2 and scale 3। जो स्केल 2 स्केल 3 ऑफिसर है उसके लिए प्रीलिम और मेन नहीं होता है। For scale 2 and scale 3 officer is a single exam and that single main exam is on, uh, 29th of September. Main examination officer scale 1 is on 29th of September and main examination जो ऑफिस असिस्टेंट जो क्लर्क का है वो Exam है 6 अक्टूबर को। ठीक है, सो ये है इंपॉर्टेंट डेट्स, नोट कर लीजिए।
जो डेट्स IBPS ने कैलेंडर में रिलीज करी थी वो ये डेट्स हैं। ये टेंटेटिव डेट्स हैं, बट जनरली हमने देखा है कि पिछले कई सालों में जो IBPS जो डेट अनाउंस करता है उसी डेट पर exams कंडक्ट हो जाते हैं। ये डेट्स चेंज होने के चांसेस बहुत बहुत कम हैं। ये पिछले दो तीन साल के वैकेंसीज देखिए। इस साल की वैकेंसीज के बारे में तो आपको पता है कि भाई the number of vacancies in this announced in this year, इस साल की नंबर ऑफ वैकेंसीज हैं 9,995, ऑलमोस्ट 10,000। पिछले साल जो वैकेंसीज अनाउंस हुई थी वो थी 8,600। 2022 में जो वैकेंसीज अनाउंस हुई थी वो थी 8,100। ये जो वैकेंसीज आप देख रहे हैं, ये वैकेंसीज जो है वो नोटिफिकेशन में अनाउंस करी गई थी। These are not the final noti-, uh, the vacancies, but these vacancies were announced in the notification. जब नोटिफिकेशन रिलीज हुआ था तो जो वैकेंसीज अनाउंस हुई थी वो ये वैकेंसीज है। लेकिन जब फाइनल सिलेक्शन हुआ था तो ये जो 8000 का जो आप नंबर देख रहे हैं ये करीब करीब 11000 तक पहुंच गया था। ये 8000 का नंबर भी ग्या-, 10000 के पार हो गया था। तो दिस ईयर ऑल्सो आप उम्मीद कर सकते हैं इस साल भी कि ये जो 10,000 का नंबर है ये जरूर 12,000 के आसपास जाके रुक सकता है। एक और इम्पॉर्टेंट पॉइंट है, जितने भी रूरल बैंक्स हैं, ये जो IBPS जो रिक्रूटमेंट करता है क्षेत्रीय ग्रामीण bank में, अ, ऑफिसर और क्लर्क की, ये total number of, uh, regional banks जो इसमें पार्टिसिपेट करते हैं वो है 43 बैंक्स। ये 43 बैंक्स में से अभी 6 बैंक्स ने रिपोर्टेड, अ, वैकेंसीज रिपोर्ट नहीं करी है, एनआर नॉट रिपोर्टेड। सो जब ये 6 बैंक्स अपनी वैकेंसीज रिपोर्ट करेंगे और जब फाइनल अलॉटमेंट होगा, हम उम्मीद करते हैं कि ये जो 10,000 का नंबर है it will comfortably cross 12,000। So vacancies बहुत ज़्यादा हैं इस बार, तो <clears throat> when compare to last 2 years बहुत ज़्यादा वैकेंसीज हैं। और ये हम सब एस्पिरेंट्स के लिए जो ये Exam लिख रहे हैं कैंडिडेट्स के लिए, ये एक बहुत ही अच्छी खबर है। ये है वैकेंसीज का ब्रेकअप। ऑफिस असिस्टेंट की वैकेंसीज हैं 5,500, ऑफिसर स्केल 1 की वैकेंसीज है 3,500, ऑफिसर स्केल 2 ये सारे की सारी वैकेंसीज करीब अबाउट 700 प्लस वैकेंसीज हैं। सो क्लर्क की वैकेंसीज हैं 5,500, स्केल 1 ऑफिसर की वैकेंसीज हैं ऑलमोस्ट 3,500। ये सारे आप ऑफिसर स्केल 2 की वैकेंसीज देखेंगे तो करीब 700 के ऊपर है। और ये लास्ट वाला स्केल 3 ऑफिसर 129, ये टोटल आपका बनता है 9,995 वैकेंसीज। Eligibility criteria की बात करें This is the age limit. Eligibility criteria की डेट जो रखी है उन्होंने एज के डेट के लिए, एज के लिए वो रखी है फर्स्ट जून 2024। सो इस डेट को फर्स्ट जून 2024 को <clears throat> ये है एलिजिबिलिटी Criteria. क्लर्क का 18 टू 28 इयर्स, स्केल 1 ऑफिसर का 18 टू 30, स्केल 2 का 21 टू 32 और स्केल 3 का 21 टू 40 इयर्स। जो <coughs> एजुकेशन क्वालिफिकेशन की जो Eligibility Criteria की डेट रखी गई है वो है 27 जून 2024, यानी कि जो डेट, जो लास्ट डेट है अप्लाई करने की, 27 जून 2024 is the last date to apply. वो डेट को एजुकेशन क्वालिफिकेशन के तौर पे, Eligibility Criteria के तौर पे एजुकेशन क्वालिफिकेशन के लिए ये डेट रखी गई है। इसमें देखिए ऑफिस असिस्टेंट के लिए graduation in any discipline from recognised university, कोई मिनिमम परसेंटेज की ज़रूरत नहीं है। प्रोबेशनरी ऑफिसर के लिए degree in any discipline from recognised university. अगर आप ग्रेड 2 के लिए अप्लाई कर रहे हैं, आपके ग्रेजुएशन में IT, agriculture या एमबीए किया हुआ है आपने, तो those candidates will be given preference for, uh, uh, grade 2 scale officer. और ग्रेड, uh, जो स्पेशलिस्ट ऑफिसर है उसके लिए तो जो आप स्पेशलिस्ट ऑफिसर पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हो उसकी रेलेवेंट डिग्री आपके पास होनी चाहिए। अगर आप लॉ के लिए अप्लाई कर रहे हैं so you should have law in your graduation. अगर आप, uh, आप, uh, IT ऑफिसर के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो आपने, uh, कंप्यूटर्स किया होना चाहिए, कंप्यूटर की डिग्री होनी चाहिए। और अगर आप, uh, एग्रीकल्चर ऑफिसर के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो आपके पास ग्रेजुएशन में एग्रीकल्चर डिग्री होनी चाहिए। तो स्पेशलिस्ट ऑफिसर के लिए अलग-अलग, अ, बैकग्राउंड जो है वो रिक्वायर्ड होता है ग्रेजुएशन में, वो, वो, वो सब डिटेल्स आपको नोटिफिकेशन में मिल जाएंगे। Selection process and exam pattern, यहाँ पर हम सिर्फ Exam pattern देखेंगे, ज़्यादा डिटेल में बात नहीं करेंगे। हम एक और वीडियो बनाएंगे, वो वीडियो में हम आपको ये जो IBPS RRB exam है उसका सारा सिलेबस क्या है, हर टॉपिक में से पिछले 2-3 साल में कितने क्वेश्चंस आए हैं, कौन सा क्वेश्चन, कौन सा टॉपिक इंपॉर्टेंट है, कौन सा टॉपिक कम इंपॉर्टेंट है, किस पे आपका ध्यान ज़्यादा होना चाहिए, ये सब डिटेल्ड सिलेबस के ऊपर हम RRB, PO और क्लर्क के डिटेल्ड सिलेबस के ऊपर एक और वीडियो करेंगे। एक 2-3 दिन में वो वीडियो करके हम यहाँ पर अपलोड करेंगे। सो हमारा यूट्यूब चैनल आप विजिट करते रहिए for more details on, uh, this notification, syllabus etcetera, वो हम लोग यहाँ पर अपलोड करेंगे। ठीक है, तो अभी देखते हैं कि भाई इनका सिलेक्शन प्रोसेस क्या है। ऑफिस असिस्टेंट जो है सिर्फ प्रीलिम और मेन प्रोसेस है, इसमें कोई इंटरव्यू नहीं होता। ऑफिस असिस्टेंट में कोई इंटरव्यू नहीं होता। जो भी मार्क्स आप मेन Exam में स्कोर करते हैं that is considered as the final mark for drawing the merit list. Merit list बनाने के लिए जो मेन में आप मार्क्स स्कोर करते हैं वही फाइनल कंसिडर किया जाता है। लेकिन बाकी पोस्ट के लिए scale 1 officer, scale 2 officer, scale 3 officer, exam के बाद मेन Exam प्लस इंटरव्यू, Exam plus interview add करके जो बनता है वो फाइनल के लिए कंसिडर किया जाता है। क्लर्क में कोई इंटरव्यू का मार्क, कोई इंटरव्यू नहीं है और उसका कुछ इंटरव्यू के मायने ही नहीं है क्लर्क में। जो भी मेन आप स्कोर करेंगे मार्क्स वो आपका final criteria, final merit list draw करने के लिए वो मार्क्स कंसिडर करे जाएँगे। ठीक है, चलिए नेक्स्ट स्लाइड की तरफ बढ़ते हैं। ये है पेपर pattern, जैसे मैंने आपको बताया ये हम डिटेल में नहीं करेंगे, ये सिर्फ आप एक बार देख लीजिए क्या पेपर pattern है, सिर्फ आइडिया के लिए। हम एक और वीडियो करेंगे जिसमें हम सिलेबस के बारे में डिटेल से पूरा वीडियो बनाएँगे, वो वीडियो आप मिस मत करिए, जरूर देखिए। ठीक है, ये ऑफिसर और क्लर्क दोनों के लिए पेपर pattern सेम है। रीजनिंग 40 क्वेश्चन 40 मार्क्स, क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड 40 क्वेश्चन 40 मार्क्स। पीओ में क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड बोला जाता है और ऑफिस असिस्टेंट के Exam में वो न्यूमेरिकल एबिलिटी के नाम से उसको जाना जाता है। सो 40 क्वेश्चंस 40 मार्क्स और टोटल 80 questions 80 marks. Cumulative time limit 45 minutes. No section wise time limit in this exam. Prelim में सेक्शन वाइज टाइम लिमिट नहीं है, there is no section wise time limit, no section wise time. Okay, cumulative time 45 minutes. ये 45 मिनट्स में आप चाहे पहले क्वांट करिए, चाहे रीजनिंग करिए, फिर इसके बाद आप क्वांट सेक्शन में भी आ सकते हैं, एक सेक्शन से दूसरे सेक्शन में जा सकते हैं। ये फायदा होता है टाइम लिमिट नहीं होने का। अगर टाइम लिमिट होती है तो जो सेक्शन का टाइम खत्म हो जाता है उस सेक्शन में आप वापस नहीं जा सकते, लेकिन यहाँ पर आप इन दोनों सेक्शन के बीच में आगे पीछे कर सकते हैं। This is the paper pattern of office assistant main. Reasoning 40 questions 50 marks, general awareness 40 40, quantitative aptitude 40 questions 50 marks, और English section और या Hindi language section 40 40, computer knowledge 40 questions 20 marks. Computer knowledge marks distribution थोड़ा अलग है, 40 क्वेश्चन 20 मार्क, और रीजनिंग और क्वांट सेक्शन भी मार्क्स डिस्ट्रीब्यूशन थोड़ा सा अलग है, 40 क्वेश्चन 50 मार्क्स और यहां पर 40 question 50 marks. That is each question carries more than 1 mark. ये है स्केल 2 और स्केल 3 सिंगल Exam का पेपर pattern. स्केल 2 और स्केल 3 सिंगल Exam दोनों का pattern सेम है। This is scale 2 scale 3 single exam. इसमें प्रीलिम के बाद इसमें प्रीलिम नहीं होता है, directly you write a single exam, that is for scale 2 and, uh, scale 3। इसका ये पेपर pattern है, दोनों का पेपर pattern सेम है। रीजनिंग 40 क्वेश्चंस 50 मार्क्स, फाइनेंशियल अवेयरनेस, इसमें जनरल अवेयरनेस की बजाय फाइनेंशियल अवेयरनेस है। Focus will be more on financial knowledge और फाइनेंशियल टर्म्स।
So focus will be more on financial knowledge और financial terms rather than current affairs के ऊपर, ठीक है। ये है paper pattern of, uh, uh, scale 2 which is specialist officer. इसमें जो भी आप स्पेशलिस्ट ऑफिसर पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हैं उस एरिया का प्रोफेशनल नॉलेज का एक अलग से सेक्शन होता है। अगर आप एग्रीकल्चर के, अ, अ, स्पेशलिस्ट ऑफिसर के लिए अप्लाई करेंगे तो उसमें आपको प्रोफेशनल नॉलेज में एग्रीकल्चर के ऊपर क्वेश्चंस होंगे। अगर आप मार्केटिंग के लिए अप्लाई करेंगे तो मार्केटिंग के ऊपर क्वेश्चन होंगे, professional knowledge. This is a for specialist officer single exam. Negative marking सब में है, प्रीलिम में, मेन में, ऑफिस असिस्टेंट में, अ, स्केल 1, स्केल 2, स्केल 3 में, सब exams में, अ, नेगेटिव मार्किंग है। 0.25 of the marks allotted to that question. अगर एक मार्क अलॉट है तो उसका 0.25, अगर 1.25 मार्क अलॉट है तो उसका 0.25 अलॉट होता है। एप्लीकेशन देखिए कैसे अप्लाई करना है। ऑफलाइन आप अप्लाई नहीं कर सकते, आपको ऑनलाइन ही अप्लाई करना पड़ेगा। IBPS की website पे जाके आपको ऑनलाइन अप्लाई करना पड़ेगा। And last date for applying is 27/6/24। Last day तक वेट मत करिए, apply well before the last date. ये सारी चीजें जो चाहिए एप्लीकेशन के लिए ये आप पहले रेडी कर लीजिए before applying. Signature of photograph, scan of the photograph, signature का scan, left thumb impression, declaration form, valid email ID, ये सारी चीजें जो भी अपने को चाहिए अप्लाई करने के लिए वो पहले रेडी कर लीजिए, उसके बाद आप अपना एप्लीकेशन प्रोसेस स्टार्ट करिए। Application fees 175 rupees for S C, S T and, uh, PWD candidates और बाकी सब के लिए 850 रुपीज है। अगर आप क्लर्क पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो 850 रुपीज भरना पड़ेगा। उसके अलावा अगर आप, अ, क्लर्क प्लस ऑफिसर दोनों के लिए भी अप्लाई कर रहे हैं तो आपको 850 अलग से, अ, उसको अमाउंट आपको भरना पड़ेगा। तो ये था IBPS RRB के बारे में जो नोटिफिकेशन रिलीज की गई है उसके बारे में इंफॉर्मेशन हमने आपको दिया था। हमारे YouTube channel time4BankExams जो है, we, uh, upload all the notifications जो आते हैं उसके इंफॉर्मेशन, उसकी video, syllabus, paper pattern, subject videos etcetera हम सब अपने यूट्यूब चैनल पे, uh, अपलोड करते हैं, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। और दूसरा ये Telegram चैनल भी है एक हमारा, इसमें हम सारे पोस्ट डालते हैं, नोटिफिकेशंस के पोस्ट और डेली क्विज भी होता है इसमें, और करंट अफेयर्स भी सब अपडेट इसमें आपको सारा, अ, अ, फ्री मिलता है। इसमें कंटेंट, इसमें बहुत सारा कंटेंट आपको फ्री मिलता है। तो हमारे Telegram चैनल पे भी time4BankExams, वहाँ जाके आप सर्च करके इसके लिए भी आप सब्सक्राइब कर सकते हैं।
जो हमारे कोर्सेज हैं जो हम ऑफर करते हैं वो है classroom courses and online courses. जो क्लासरूम कोर्सेज हैं वो आप अपने सेंटर से कांटेक्ट करिए, जो नियरेस्ट आपका टाइम सेंटर है वहाँ जाके आप कांटेक्ट करिए। नोटिफिकेशन अभी रिलीज हो चुका है, हर सेंटर में हमने क्लासरूम बैचेस अनाउंस किए हैं और आरआरबी एग्जाम के पहले प्रीलिम का पोर्शन कंप्लीट कर दिया जाएगा। Before the prelim exam of RRB the portion of prelim will be completed in the classes. और हमारे ऑनलाइन कोर्सेज भी हैं, आप यहाँ पर जाके हमारे ऑनलाइन कोर्सेस एनरोल कर सकते हैं। काफ़ी सारे वेरिएंट्स हैं ऑनलाइन कोर्सेस में, three months, six months, twelve months, combination of bank with SSC, bank clerk अलग से भी एक वेरिएंट है। वहाँ आप जाके जो वेरिएंट आपको सूट करता है अपने हिसाब से आप हमारे ऑनलाइन कोर्सेस पे भी आप, आ, आ, आप एनरोल कर सकते हैं। ठीक है, तो चलिए, wishing you all the best for IBPS RRB exam. और जल्दी ही IBPS clerk notification भी रिलीज होगा और IBPS PO notification भी रिलीज होगा, और हो सकता है कि इन सब के बीच में SBI PO और SBI clerk का नोटिफिकेशन भी रिलीज हो। सो अपनी पढ़ाई जारी रखिए और नोटिफिकेशन रिलीज होने तक वेट मत करिए। Okay, all the best, thank you.